तो फ्रेंड अभी हम आपको दिखा रहे हैं कचेरी फ्राइव ब्रिच और अभी हम आपको उपर से पूरा नजारा दिखा रहे हैं और सामने आपको भी दिख रहा होगा यहारी का कचेरी हर्ट है और यह सीधी लाइन जाती है हमारे में रेल्वेशिशन की ओर और नीचे यह जो लाइन देख रहे हो आप यह सीधी जाता है लकडव बिहार वाले ट्रैक है और आगे सीधी लाल पूल पी है और सामने आपको इंद्रा नगर की रेल्वेशिंग में देख रहे होगी दूर तो है गाइस में आपकी होस्ट नोपूर वल्वेशिंग देख रहे होगा और इस सामने आपको बहाँ पुराना गेटमान के दिख रहा होगा और और इस साइट को तो ट्रांग जाता है हमारे राइट अंड साइड पर जाता है हमारे मीन हैं जो रेल्वी सेशन है उसकी ओर जाता है और इस सेट को ट्रांग जाता है हमारे लेफ इंस आइड पर ही जाता है ते लाल पूर और अभी देख और आज ठ Reddit ब्यारी यूट्यूब चानल है यूट्यूब चानल के लिए बन रहा है चो फ्रेंट अभी आप मेरे पीछे देख रहे ही जाता है कि आप मेरे प्रीविस व्लॉग में वल्री देख रहे हो लालपूल वला लॉग और नहीं देखा चाल पर दा के विजट करिये हैती है के मेरे डुकिन को अब धानिले प्रीविस व्लॉग में देखा हुआ है कि हमने के रू-च व्लॉग 추천ывайтесь वाले जो माल गोदाम था वो दिखाया जिसमें परानी रेल्वेल लाइन गुजरी और विमने अलग अलग जखें पर आपको दिखाया तो पहले आपको थोड़ा सा मैप के जरी समझा देते हैं कि हम कौन सी लोकेशन पे हैं और अभी क्या क्या चीज आपको प्रीवेस लॉग शेहपुर मेन रेलिवे लाइन और भारेण यह जो लखन Connectansen एक अपर वालीं परेड़री सेड और यह आपको देख रहा होगा यह में रेल्वे सिशन इन आरे में बहत सब्सक्राइब सेपर आप और इधर को जा रही है यह पेली भीत की हो जाती है और यह जाती है यह हमारी केरूगन चोटी लाइन की और जाती थी जो कि अब पूली तरीके से बंद हो चुकी रेकिन इसके भी अफशेश हमारे शहर में आज भी मौझूद है और आपको बता दे यह जो देख रहे होगी य तर्ट ऐसे हमारे रोडवेज ब स्टांड है और उसी के पास पिए पह देख रहोगी यह देख रहोगा हो कि अपनी पुरानी रेलो राइन दिख राइन तो यह जो है यह जो प्रानी रेल्व लाइन है जो कि अपको अब करिवेर अपने इस से पहले बाब लॉग में जेख आपको दिख रहा होगा है यह बिजडी पुरा एरिया जहां पर दोनों पुलिया दिखाएंगे दिखाएंगी अभी कचेरी बिजए और इसी के पास यहां है पुरानी ब्राड गेज रेल्वे लाइन निकली है तो कि अभी हम आपको इस प्राणी पुरा दिखाएंगे और य यहां पर भी पुलिया है तो यह और इसके आगे यहां पर डाइवर्जियन है जो कि यह दो बागों में बट रहा है इधर बहादुर गंच रेल्वे के स्टेशन के और चला गया और यह जो गया एक यह सीधर ट्रैक यह मारा के रुगंच माल गुतन के और चला गया तो यहां पर लोगेशन पर जाके शूट करना यह असान काम नहीं होता है तो पीस आप लोग इस वीडियो को लाइक करिए शेयर करिये चैनल को सब्स्राइब किये चैनल को आप मैप देखे तो समझी गए होगे हम कहां तो फ्रेंट अब हम कड़े हैं इंद्रा नगर में आपको दिखा रहे हैं अपनी पुरानी रेल्वे लाइन के अफ्षेष जो कि सिफ उसके अफ्षेष के तौर पर यह पिलर बचावा चोटा सकंबा है जो के और यह साइड को है इन दोना के बीच में यहां से ट्रैक निकलता था जो कि इन जंगलों से होते हुए सीदे उस म में ट्रैक निकलता था जो कि उस में लाइन मिलता था और आपको बता दे उस साइड को देख रहे हैं गिए पूरे फटक्या जो थी पहले आपे हुआ कर दी तो उसके अफ्षेष बाकी है जो कि पूरते के से डामज हो चुका है और इधर सही यहां से में लाइन गई थी य जो कि अब ही सीधे हमने प्रीवेस लॉं ने के लुट जाती है यह वह वही से यह होते हुगे सिधे उन उस में लाइन में जाके मल गए है तो फ्रेंज अभी हम आपको इसी लाइन पर लेकर चलते हैं जो कि सीधे लोदीपूर की और जाती है जो कि हां से फ़ले रेलवे ट्राक गैजब चली आपको भी दिखाते हैं और भी इसमें अब आपको कुछ ट्रेनों के अपशेश मिलेंगे देखने को जो कि फ्रेंड से यहां से ट्रैक निकला था जो कि अब गायव हो चका है तो हम आपको इसी सीध में लेके चलते हैं आपको दिख रहा होगा उचाई है यहां पर यहां पर से ट्रेंगे दिखिए यहां से पत्रिया निकली थी है और आभी हम लों इंद्रानंगर के पीछे हैं ये इसिए को इंद्रानागर कॉलो홍नи है पूरी और यह पूरी रेलवे की जमीन की यहां पेड लगे हम आप ये देखे पीछे जंगल ए और इस साइड को मारी ओरने कॉलो Hmonger और आपको पताते हैं यहीं देखें यहां से पूरा ट्राइग दिखने लगा है यहां को पुरानी रेलवे लाइन थी यह कि सीधे आगे लोधी-पुर्की ओर गई है चुछ लिए आपको पूरा दिखाते चलते हैं आपको को और चीज पताते हैं यह जो बाउंटरी देख र यह जो बाउंटरी देखें और इदर पीछे सामने आपको बाउंटरी दिखें हो गिवावासा है मतलब जितर पिशात की गोटी की बाउंटरी है और इसके पीछ में आपे डेल बेड लाइन गई है आपको बता दे अभी हम इस रेल्वे ट्राक के ऊपर चल रहे हैं तर रेल्वे ट्राक के बिक्चर बीच चल रहे है जो कि पहले यहां पर एक टाइम पर आना बहुत दूंगों को अटर लगता था रेल्वे पीत किया रेल्वे की बट्राक पीच वाना और आज यहां पूरी पक्की सड़क बन चुकी है सामने आपको जो रोड देखने हैं यहां पर लोदीपुल वाली रोड आ चुकी है यहां पर लोदीपुल है और आपको बता देए यह जो रोड जाती है यह सीधे हमारे रामरीला मेदान है उसकी और जाती है प्रेंट आपको अपने दिखाया कि हम उस रोड से आये और जो कि वहां से पुरानी रेल्वे लाइन आई यहां से होते हुए इधर की यह जाती है तो अभी आपको दिख रहा हुए यह यह पूरी पुलिया बनी हुए है जो कि अपसे विसके कुछ निशान ही बाकी रह गए एक टाम पर यहां पर ट्रेन दोड़ा करती थी तो फ्रेंट्स यह जो ट्राय के यह सीधे आगे जाके दो लाइनों में बढ़ जाता है एक जाता है सीधे बहादुरुगंज रेले सेशन की और जो कि वहां पर वह घंडर हो चुका है और एक और जाता है सीधे बंका घाट के जो आपको प्रिविस ब्लॉग में दिखाया यह जाता है तो आपको भी मैप में हमने समझाया ही था आपको मनें उपर से दिखाये थी रेलवेड ट्राक और इसके नीचे यहां पर नाला बैरा और यह सीधे नाला जो हमारी खन्वात नदी में चाके मिलता है और यह देखे आगे सीध में यह पूरी रेलवे लाइन गई है और यह देखे पूरी खराब हो चुके रेलवे ला तो देखिए फ्रेंड्स यहां पर लोंगों ने अपने मकान वगरा बना रखे हैं यह पूरी रेलवे के जमीन है अब यहां पर लोंगों ने अपने घर बना लिये हैं यह देखे फ्रेंड्स यह बच्चो वाली जेल है आपको दिख रहा होगा और यह हम लोग आगे हैं पोस्मार्टम हाउस के पीछे और यह देखे फ्रेंड्स यह है वही रेलवे लाइन जो सीधे आई है तो फ्रेंड्स अभी आपको हमने वहां लोधीपूर से दिखाया थे कि वहां सामने दुग्र में रोड पर खड़ती और आपको वहां से ट्राक दिखाया था तो अभी आगे चलके में यह बता थे कि यह जो दो ट्राक जो है दो हिस्सों में डिवाइड हो जाते हैं तो बीशेप बनावाए तो यह जो ट्राक आया सीधे यह जाता है के रुगंज चला जाता है और यह डाट राक जो है जिस पर हम खड़े यह जाता है तो यह अभी हमको में पुराना डाइवर्जिन दिखा रहे कि अभी यहां पे ट्रेन असे निकला करती होगी तो फ्रेंड्स प्रेंड़ तो तो फ्रेंट्स अभी हम जिस ट्रैक पर खड़े हैं और तो आप पर यह वही ट्रैक है जो सीधे बंगा घाट तुबे के दूगंज मालगोदाम की वह जाता है और यहां पर देखे पूरी जाड़ियां वगर उख चुकी है और यह पूरा बागे तक गाहे भी उख चुका है फ्रेंट्स आपको यह लेट ट्राक दिखह रहा होगा यह दूसरे ट्राक है जो कि सीधे बहाद्र व करेंज रेल्वी सेशन की हो जाता है और सामने सीधे सिधे पोस्ट्मार्टम थाउस की बिल्डिंग है बाउंटरी है और यह जो रोड जा रही है आपको सामने दिख रहोगा यहां पर जेल वाली फटकिया हुआ अब कुछ आफशेश बाकी है जो कि अभी आपको दिख रहे हैं बहादुर कंच माल को दाम रेल्वे सेशन के और लेकर जलते आपको यहां पर देखे यह नगर निगम ने आपर वालों की पार्क बना रखा है यहां से कभी इस रोड से यहां पर पुरानी बट्रियां थी लिग जो कि अब इस पूरी रोड के नीचे अब जो की है और यह संगनी मेरीज लॉन है किसी किसी शादियां यहां होई है मुझे कॉमेंट में मेंचिन करें तो सामने आपको एक लाल बीटिंग दिखते होगी तो वह बहादूर कंज का पावर हाउस है और प्राना रेल्वे सेशन भी बना हुआ है तो यह आपको पास से ले लेके चलते और यह जो आप पूरी द किनी मौलिम खड़े और मेरे पीछे जाप बिल्डिंग देखे होई फातिमा फातिमा कर सेंटर कॉलेज है और इसी के पास यहां पर पुरानी फठकिया भी है जिसके अप्शेशी बचे है जिसके आपको दिख रहोगा सामने दो प्लियर बने हुए है तो इससे हमको पता ल हमारा बहादर गंज प्लेटफर्म की और जाता था यहां पर जो लोग है यहां पर बिजनेस करते हैं तो यहां पर चारो ओर लक्डिया है और यहीं पर से पराना रेल्वे ट्रैक भी गुजरा करता था जो क्या पूरा दफनों चुका है मिट्टी में तो चलिए आपको सीधे बहादर गंज के प्लेटफर्म पे लेके चलते हैं अब आपको लाल मेंटिंग देख रहों कि जो कि अपने दूर से दिखाए थी तो यहीं अप बहादर गंज के पावर हाउस है जिसके हम बैक हैं और आपको मेरे पीछे दिख रहा होगा यह जाली है तो यहां पर यह रेल्वे की बाउंडरी हुआ करती थी सिर्फ जाली बची और अभी जहां पर कड़ें यह पूरा प्लेटफर्म हुआ करता था और यहीं पर से हमारी पुरानी रेल्वे लाइन हुआ करती थी जो कि अभी टेन रहा करती थी पूरा प्लेटफर्म बना था तो फ्रेंड्स कैसा लग आपको याज का पूरा फुल व्लॉग और उमीद करता आपको पसंद आया होगा कि आज आज आपको पूरी जो रेल्वी लैंड कहां कहां से गई है आपको पूरा दिखाया आपको पहले व् नहीं देखा है तो चानल पर विजट गरो आपको मिल जाएगा और फ्रेंड्स उमीद करता आपको पूरा व्लॉग आज का पही पसंद आया होगा तो अगर पसंद आया है तो लाइक कर दीजिए को मुझे पहली बार देखरी यूट्यूब पे तो चानल को सब्स्राइब क सब्सक्राइब करें और फ्रेंड्स मेरे भाई का यूट्यूब चैनल है व्लॉगर कार्टिक दिसका मैं निंक दिस्क्रिप्शन में दे दिया है और फ्रेंड्स एंड में एक शिर कमेंट सब्सक्राइब थैंक्स वर वाचिंग